चलिए तो सबसे पहले पहला एक्सपेरिमेंट करते हैं, बहुत ही सिंपल सा एक्सपेरिमेंट करते हैं सबसे पहले। तो ये हमारे पास एक ड्रिल मशीन है, जिसके ऊपर मैंने एक छोटी सी मॉडिफिकेशन कर दी है। मॉडिफिकेशन क्या है कि मैंने अपने घर पे पानी की बोतल जो कि काट के यहाँ पे लगा दी है और इसके अंदर यहाँ पे कुछ दिगड़मबाजी करके मैंने खुद ही बनाया। मैं सारी चीज़ें खुद से बनाता हूँ, कहीं से बनवाता नहीं हूँ बच्चों, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पे कुछ कागज़ की गोलियाँ हैं, ये मैंने इंस्टाग्राम वालों को भी दिखा दिया कि मेरे पास कुछ कागज़ की गोलियाँ हैं, देख सकते हो आप। और यहाँ पे मैं यूट्यूब वालों को भी दिखा दूँ कि मेरे पास कुछ कागज़ की गोलियाँ हैं। अब कॉमन सेंस की बात है कि अगर मैं इन कागज़ की गोलियों को इस बॉटल के अंदर डाल दूंगा, अगर मैं इन कागज़ की गोलियों को इस बॉटल के अंदर डाल दूंगा और इसको वापस से उल्टा करूंगा तो ये कागज़ की गोलियां तो नीचे गिर जाएंगी। क्यों नीचे गिर जाएंगी? अरे भैया ग्रेविटी भी नाम की चीज होती है इस दुनिया में, कुछ नियम और कानून है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जैसे इसके अंदर हमने ये गोले डाले कागज के, ये कागज के गोले जो है वो आप देख सकते हो कि नीचे गिर रहे हैं। ऑब्वियस बात है नीचे गिर रहे हैं, क्यों? क्योंकि उन पे क्या लग रही है? ग्रेविटी लग रही है। क्या लग रही है? ग्रेविटी लग रही है। अब अगर मैं इसको घुमा के, अगर मैं इसको घुमा के उल्टा करता हूं तो क्या होगा देखना बच्चों। अब अगर मैं इसको घुमा के उल्टा करूं तो ये कागज की गोलियां जो है बच्चों में नहीं गिरेंगी। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक, दो, तीन और ये चार कागज की गोलियां डाल दी हैं। अब अगर मैं इसको उल्टा करके इसको उल्टा करूंगा, देखो ध्यान से, अब आप ध्यान से देखना, मैं इसको रोकूंगा तो ये गिर जाएंगी। ये देखो रोकते ही गिर गई। अब इसका क्या रीजन है बच्चों? इसका रीजन मैं यहाँ पे बहुत रफली समझाता हूं कि जब भी कोई, ये हमारे पास एक सेंटर है, तो जब भी कोई चीज सर्कुलर पाथ में घूमती है, जब भी कोई चीज सर्कुलर पाथ में घूमती है तो ध्यान रखिएगा उस पर सेंटर की तरफ हमेशा एक फोर्स लगती है। ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, बोर हो जाओगे। इसको centripetal force कहते हैं, centripetal force कहते हैं, इसको centripetal force कहते हैं। लेकिन centripetal force के हमेशा अगेंस्ट एक और फोर्स लगती है जिसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहा जाता है, जिसको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहा जाता है। तो बेसिकली ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का कमाल है जो इस कागज की गोलियों को इस बॉटल के पास रख रहा है। यस यस, चलिए मजा आया मुझे। अगर आप लोगों को मजा आया तो एक थम्स अप दे दो प्लीज जाते जाते। अगर आप सबको मजा आया तो जाते जाते प्लीज एक थम्स अप दे दो, क्योंकि मुझे बड़ा मजा आया यार। Thank you यार, thank you, thank you, thank you.